मेरा नाम संगीता नाविक है और मैं एक हाउस वाइप हूँ मैं 15 साल की थी तभी मेरी साधी होगी मेरे मम्मी पापा बहुत गरीब थे इसलिए मेरी साधी जल्दी कर दिये हमारा परिवार बहुत बड़ा है परिवार में आठ लोग है मैं चाहती हूँ कि मैं भी अपने परियार को पैसा कमाने में मदद कर पाऊ मेरे पती ने खेदबारी के लिए करजे भी बहुत ले रखे हैं उनको इस समय में चुकाना भी मुस्की पढ़ रहा है क्योंकि महाँ इतने ज़्यादा है मुझे गाने सुनना बहुत पसंद है और एक्टिंग भी करना बहुत पसंद है मैंने बहुत लोगों को वीमेट पर वीडियो बनाते हुए देखा इसलिए मैंने भी प्ले स्टोर से वीमेट डाउनलोड किया और वीडियो बनाने का इस्टाट कि मैं ज़्यादा पड़ी लिखी नहीं हूँ फिर भी वीमेट पर वीडियो बनाना बहुत ही आसान है शुरू-शुरू में मुझे जब वीमेट पर वीडियो बनाते हुए लोग देखते थे तो बहुत हस्ते थे उनको लगता था कि मैं पागलों की तरह दिन बार मुबाइल को क्यों देखती रहती हूं पहले मेरे पती को मेरा वीडियो बनाना पसंद नहीं था वो सब कहते थे इस चीजों में कोई फायदा नहीं पहले हैसे मेरे बी कुछ सपने हैं हमारा खुद का मकान हो पूरा परिवार खुसी से रहे मुझे बीमेट पर एक दिन दिवाली कॉंप्टीशन के बारे में पता चला मैंने भी उस कॉंप्टीशन में अपनी दिवाली वीडियो बना कर डाली मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं कुछ जीत सकती हूं पहले तो मुझे लगा कि मुझसे कोई मजाग कर रहा है फिर मुझे वीमेड की तरफ से एक कोल आई जिससे मुझे विश्वास हुआ कि मेरी असलियत में गाड़ी निकल गई मैं बता नहीं सकती कि उस दिन मुझे कितनी खुशी हुई मैंने तुरंट अपने परिवारवालों को बताया कि वीमेट की तरप से हमें गाड़ी मिल रही और हो बहुत खुशी संगीतन नो गाड़ी को जीत को राम रोसन कर दिया है पूरो पलवार के जबसे मैंने वीमेट पर अपने सपनों की गारी जीती है मुझे विसकी वज़ा से बहुत आत्मी विश्वास आया है मैं वीमेट की टीम का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती है कि आपने मुझे मेरे सपनों की गारी दी मेरे जीत के बाद मेरे आसपास के लोग बीच पर वीडियो बनाने सुरू कर दिया मैं खाली टाइम में अपने दोस्तों के वीडियो बनाने में मदद करती है और अब मेरे समाज में बहुत से लोग मुझे जानने लगे क्या आपने कभी अपना सपना सच होते देखा है मैंने देखा है थैंक्यो विने